पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नमस्कार, मैं ऋतिक कुमार और आप देख रहे हैं News4Nation. सीतामढ़ी लोकसभा क्षेत्र से देवेश चंद्र ठाकुर चुनाव जीत चुके हैं, जिसके बाद तिरहुत स्नातक निर्वाचन क्षेत्र की जो विधान परिषद की सीट है वो खाली हो चुकी है। अगले कुछ महीनों में वहां उपचुनाव होना है, जिसके ले जिसको लेकर एनडीए और महागठबंधन के नेत के तरफ से प्रत्याशियों का ऐलान हो चुका है। एनडीए के तरफ से जदयू के प्रवक्ता अभिषेक झा प्रत्याशी होंगे, तो वहीं महागठबंधन के तरफ से लालगंज के पूर्व विधायक रहे केदार प्रसाद के पुत्र गोपी किशन प्रत्याशी होंगे। इसी बीच जनसुराज के सूत्रधार prashant kishor भी वहां चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं और एक बड़ा खेला करने की कोशिश में लगे हुए हैं। क्या है पूरी खबर, चलिए आपको हम बताते हैं। तिरहुत स्नातक निर्वाचन क्षेत्र से इंडिया गठबंधन और एनडीए गठबंधन के उम्मीदवारों के बीच सीधी टक्कर मान के चल रहे राजनीतिज्ञ थोड़ा और इंतजार कर लें। संभव है कि तिरहुत स्नातक निर्वाचन क्षेत्र के चुनावी युद्ध को त्रिकोणात्मक संघर्ष में बदलने को लेकर जनसुराज में मंथन चलने की बात कही जा रही है। सियासी कयास लगाए जा रहे हैं कि bihar विधानसभा चुनाव के पहले पीके तिरहुत स्नातक निर्वाचन क्षेत्र में भी जनसुराज के उम्मीदवार का ऐलान कर सकते हैं। उससे मुकाबला काफी दिलचस्प हो जाएगा। इतना ही नहीं, एनडीए और इंडिया ब्लॉक का टेंशन भी बढ़ जाएगा। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार जनसुराज तिरहुत स्नातक निर्वाचन क्षेत्र को लेकर संगठन के अंदर चर्चा कर रहा है। यह मंथन इसलिए भी कि कुछ कद्दावर नेताओं ने तिरहुत स्नातक निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ने की इच्छा प्रकट की है। इन नामों में दो नाम की विशेष चर्चा है और इनकी तैयारियां भी शुरू है। इन नामों में एक नाम है जाने माने नेता अनवारुल हक के पुत्र अजाम हुसैन का और दूसरा नाम है राजद के नेता प्रमोद यादव का। इनके अलावा भी कुछ नाम है जो किसी न किसी माध्यम से जनसुराज के नायक prashant kishor से जुड़े हैं। फैसला भी जनसुराज के निर्णायक टीम को करनी है कि चुनाव लड़े या नहीं, लड़े तो बेहतर उम्मीदवार कौन होगा। कई चुनावों के सफल रणनीतिकार prashant kishor जनसुराज के भीतरी लोकतंत्र को जीवित रखते हैं। मिली जानकारी के अनुसार चुनाव लड़े या नहीं, इसके लिए पहले विचार विमर्श किया जाता है, फिर इंटरनल वोटिंग होती है। अगर निर्णय चुनाव लड़ने का आया तो जिन उम्मीदवारों के नाम आए हैं उनके बारे में चर्चा होती है, फिर वोटिंग के जरिए तय होता है कि उम्मीदवार कौन होगा। बहरहाल जनसुराज के भीतर चुनाव लड़ने को लेकर चर्चा अपने अंतिम फेज में है। जनसुराज अगर उम्मीदवार उतारता है तो चुनाव का तीसरा कौन बनेगा। वैसे सीधी टक्कर को लेकर तिरहुत स्नातक निर्वाचन क्षेत्र से राजद से गोपी किशन चुनावी दंगल में उतर चुके हैं। राष्ट्रीय जनता दल के अधिकृत उम्मीदवार गोपी किशन पूर्व विधायक केदार प्रसाद के पुत्र है। केदार प्रसाद वर्ष 1990 में राष्ट्रीय जनता दल के टिकट से लालगंज के विधायक बने थे। राजद उम्मीदवार गोपी किशन को टक्कर देने के लिए जदयू ने अभिषेक झा को चुनावी मैदान में उतारा है। इन्हें जदयू नेता देवेश चंद्र ठाकुर का विशेष समर्थन प्राप्त है। आपको बता दें कि साल 2022 में जब bihar में कई विधान परिषद की सीटों पे सीटों पे चुनाव हो रहा था, इस दौरान सारण शिक्षा।
रहे अफाक अहमद को prashant kishor ने अपना समर्थन दिया था। तो कई लोग ये कह रहे थे कि अफाक अहमद नहीं जीतेंगे। इसके बाद अब तिरहुत स्नातक निर्वाचन क्षेत्र से भी prashant kishor प्रत्याशी उतारने के कोशिश में लगे हुए हैं। तो अगर prashant kishor प्रत्याशी उतारते हैं तो राजद और महागठबंधन के लिए एक खतरे की घंटी होगी। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए न्यूज़ फॉर।